गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी को rakshabandhan की शुभकामनाएँ। बच्चों, क्या आप जानते हैं rakshabandhan क्यों मनाया जाता है? इसके पीछे भी एक कहानी है। आज मैं आपको rakshabandhan की कहानी सुनाती हूँ।
कृष्ण की
श्रुत देवी नामक एक बुआ थी। उसने शिशुपाल नामक एक विकृत बच्चे को जन्म दिया था। बड़ों से पता चलता है जिसके स्पर्श से शिशुपाल स्वस्थ होगा उसी के हाथों उसकी मृत्यु होगी। श्री कृष्ण अपनी बुआ के घर आए थे। जैसे ही श्रुत देवी ने श्री कृष्ण के हाथों में अपने बेटे को रखा, वह बच्चा सुंदर हो गया। श्रुत देवी यह बदलाव देखकर खुश हो गई थी, लेकिन उसकी मृत्यु श्री कृष्ण के हाथों होने की संभावना से वह विचलित हो गई थी। वह भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करने लगी, भले ही शिशुपाल कोई गलती कर बैठे, लेकिन उसको श्री कृष्ण के हाथों सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। तो भगवान श्री कृष्ण ने श्रुत देवी से ये वादा किया, मैं उसकी सौ गलतियों को माफ़ कर दूंगा, लेकिन वह अगर सौ से ज़्यादा गलतियां कर बैठेगा तो मैं उसको सज़ा ज़रूर दूंगा। शिशुपाल बड़ा होकर चेदी नामक एक राज्य का राजा बना।
शिशुपाल बड़ा
वह एक बहुत ही क्रूर राजा बन गया और वह श्री कृष्ण को चुनौती देने लगा। एक समय तो उसने भरी राज्यसभा में श्री कृष्ण की निंदा की और बस उसी समय शिशुपाल ने सौ गलतियों की सीमा पार कर दी। तुरंत ही भगवान श्री कृष्ण ने अपने सुदर्शन चक्र का शिशुपाल पर प्रयोग मिलने के बाद भी शिशुपाल ने अपने अवगुण नहीं बदले और अंत में उसे सज़ा मिली।
चेतावनी किया।
भगवान श्री कृष्ण जब क्रोध में अपने सुदर्शन चक्र को छोड़ रहे थे, उनकी उंगली में भी चोट लग गई। भगवान श्री कृष्ण के आसपास के लोग उनके घाव पर बांधने के लिए कुछ ढूंढने लगे। वहां पर खड़ी द्रौपदी ने कुछ सोचे समझे बिना अपनी साड़ी के कोने को फाड़कर श्री कृष्ण के घाव पर लपेटा। शुक्रिया प्यारी बहना, तुमने मेरे कष्ट में मेरा साथ दिया, मैं भी तुम्हारे कष्ट में तुम्हारा साथ ज़रूर दूंगा। भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी को उनकी रक्षा करने का आश्वासन भी दिया। इस घटना से rakshabandhan का आरंभ हुआ। बाद में जब कौरवों ने पूरी राज्यसभा के सामने द्रौपदी की साड़ी को खींचकर द्रौपदी का अपमान किया तो भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी को बचाकर अपना वादा पूरा किया। उसी समय से लेकर अब तक बहनें अपने भाइयों को राखी बांधती आई हैं और बदले में भाई अपनी बहन को रक्षा का वचन देते हैं। तो बच्चों, आपको पता चला कि हम राखी कब से और क्यों मनाते हैं और आज हमने rakshabandhan का महत्व भी जाना। Happy Rakshabandhan all of you. Bye bye.